auraiya जनपद के थाना अयाना क्षेत्र के रहटौली में शनिवार को ताऊ के घर पर सोने के लिए भाई बहनों के साथ गई मासूम की दीवार से दबने से मौत हो गई। पुलिस को सूचना दिए बिना परिजनों ने अंतिम संस्कार तक कर दिया। अयाना थाना के रहटौली निवासी शिवेंद्र सिंह पत्नी वंदना देवी व चार बच्चों के साथ गांव के बाहर झोपड़ी रख कर रहता है। आवास के लिए आवेदन करने के बाद से सरकारी दफ्तरों के चक्कर काट रहा है। बच्चों की सुरक्षा के लिए शिवेंद्र अपने चार बच्चे नितेश दस वर्ष, खुशी छः, तनु चार और लव दो वर्ष को बड़े भाई राजेन्द्र कुमार के घर पर भेज देता था। शनिवार शाम को बच्चे राजेंद्र के घर पर सोने के लिए गए। करीब साढ़े छह बजे तन्नू के ऊपर घर के बाथरूम की दीवार गिर गई, जिससे वो बुरी तरीके से जख्मी हो गई। परिजनों ने आनन फानन में घायल को मलबे से निकालकर सीएचसी अयाना में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसकी हालत को गंभीर देखते हुए हैलट कानपुर रेफर किया। कानपुर जाते वक्त मुरादगंज पहुंचने पर उसकी मौत हो गई। परिजनों ने पुलिस को सूचना दिए बिना रविवार सुबह शाम में अंतिम संस्कार कर दिया।
शिवेंद्र सिंह।
शिवेंद्र जी आज ये क्या हादसा हो गया?
हादसा क्या, हम अपने यहाँ बंगले पे रह रहे थे, ये झोपड़ी रखे हैंगे, झोपड़ी रखे थे, उस पर रह रहे थे। यहाँ से शाम के टाइम देख लीजिए, जब हमारा खाना आना बना, खाना अपने बच्चों को खिला पिला के अपने भाई के पास वहाँ देख लीजिए, एक छोटा सा है, छोटा सा उनका भी मकान है, तो वहीं देख लीजिए, वहाँ लेटाने के लिए शाम को लेट जाते थे जाके, तो हम अपने मियाँ बीवी और सब लोग यहीं लेटते थे।
तो कॉलोनी के लिए आपने कभी संपर्क नहीं किया जिला प्रशासन?
कॉलोनी के लिए मैंने कई बार ई डी ओ साहब से और जी सेक्रेटरी साहब से, इन लोगों से मैंने बहुत रिक्वेस्ट की, लेकिन उन्होंने अभी तक हमारी कोई सुनवाई नहीं की थी पहले। अब हमारे एक साहब हैं, उन्होंने कहा है कि देखो अगर ब्लॉक में आई तो हम तुम्हें कॉलोनी ज़रूर दिलाएंगे। वो यहाँ आके देख गए थे।